इस तरह के क्वेश्चंस जो होते हैं वो हाईली इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग इस तरह के क्वेश्चंस को इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। बस किसकी वजह से, ये रूट लगा है, ठीक है ना, रूट लगा इसी वजह से। बाकी रूट को हटाना हमारा काम है, इसीलिए तो question बनाया गया है, ठीक है। प्रॉब्लम इसीलिए दी गई ताकि आप लोग solution निकालें। आप लोग solution नहीं निकालेंगे तो फिर प्रॉब्लम देने का क्या फ़ायदा, ठीक है। प्रॉब्लम को solution जब हम निकालते हैं तब तभी हमारा ब्रेन जो है फंक्शन करता है, ठीक है। आसान question सॉल्व करेंगे तो उससे कोई फ़ायदा नहीं, मैं इस बात की हंड्रेड परसेंट गारंटी लेता हूँ कि आसान question सॉल्व करते रहिए, आपको कोई भला नहीं होगा। आपको अगर अपना भला करना है तो मुश्किल question को सॉल्व करना पड़ेगा, किसी प्रॉब्लम को solution निकालना पड़ेगा, वरना कुछ नहीं हो सकता। सो आगे बढ़ते हैं हम लोग। Let's see one plus sine x को हम लोग कैसे रूट से बाहर निकाल सकते हैं। देखिए अगर आपको पता होगा कि तो हम वन प्लस साइन एक्स को हम लोग टोटल स्क्वायर में कन्वर्ट कर सकते हैं कैसे। वन को मैंने बताया था, वन को देखने का नज़रिया, यहाँ भी हमें एक चीज़ मैटर कर रही है, देखने का नज़रिया। आप वन को क्या देखते हैं, वन आपके लिए क्या है, सिर्फ वन है या फिर sine square x by two plus cos square x by two है, ठीक है। बहुत सारे मैथमेटिक्स question में देखने का नज़रिया हमें अपना बदलना होता है, नज़रिया, पर्सपेक्टिव, ठीक है, विज़न, समझिएगा। अगर आप नए हैं तो Subscribe ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक किए बिना मत जाइएगा, ठीक है। सो thank you. अगर आपको कम, कोई question में दिक्कत आ रही है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी आप इंस्टाग्राम, ट्विटर और बहुत जगह मुझसे जुड़ सकते हैं। सो वन को हमने देखा क्या, sine square x by two plus cos square x by two लिखा है, ठीक है। अब एक्स बाई टू ही क्यों है, क्योंकि हमारे पास देखिए a square plus b square plus two a b, two a b जो होना चाहिए, देखिए यहाँ पे साइन एक्स लिखा है, अब टू ए बी तो है नहीं, तो हमें पता है हमने फॉर्मूलाज में पढ़ा है तो sine x is equal to sine x by two cos x by two होता है। बहुत बार बहुत जगह बहुत तरीके से आपने इसका इस्तेमाल किया है। So a square plus b square plus two two a b, ठीक है, तो क्या हो गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। इसीलिए कहते हैं, हैं इसीलिए कहते हैं हमारे वीडियो देखते रहिए आप लोग। सो playlist में जा करके आप ट्रिग्नोमेट्री का एक वीडियो देखिएगा जिसमें मैंने फॉर्मूलाज के बारे में बहुत अच्छे से डिटेल में, मतलब डिटेल में क्या, बहुत शॉर्ट, मतलब बहुत शॉर्ट एंड सिंपल तरीके से एक्सप्लेन किया है। और उन फॉर्मूलाज को अगर आपने याद कर लिया तो कसम से बता रहे हैं कोई ट्रिग्नोमेट्री का ऐसा question नहीं, कोई इन्वर्स ट्रिग्नोमेट्री का ऐसा question नहीं जो आपसे हो ना पाए, ठीक है। <clears throat> बहुत थोड़े से फॉर्मूलाज, एक एक पेज में मैंने सारे फॉर्मूलाज को निपटा दिया है, ठीक है, बहुत ज़्यादा नहीं है। तो ये क्या, ये चीज़ क्या है, इसको हमने रूट में लिखा तो रूट से बाहर आ गया इतना। फिर सिंपल सा वही चीज़ करेंगे, दो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन इसको एक में कन्वर्ट कीजिए, ठीक है, एक से हमारा जो काम ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, सिंपल सा वही काम करेंगे, रूट टू से मल्टीप्लाई रूट टू से डिवाइड करेंगे, क्यों, क्योंकि इसका कोफिशिएंट वन वन है, ठीक। तो ऐसा हमने किया तो कुछ ऐसा हो गया हमारे पास, क्या है, one by root two finally, one by root two upon cos of x by x by two minus pi by four, ये आ गया हमारे पास। इसको ऊपर ले जाएंगे तो sec x by two minus pi by four, ठीक है, तो ये चीज़ हो गई हमारे पास। बाकी sec, integration of sec x, sec x का integration होता है log tan x by two plus pi by four. तो देखिए यहाँ पे एक्स बाई टू क्या है, ये पूरी चीज़ एक्स है, मतलब जो इनपुट है वही पूरा एक्स है, ठीक है। एक्स बाई टू, इसको बाई टू करेंगे तो एक्स बाई फोर हो जाएगा, बाकी माइनस पाई बाई एट हो जाएगा, प्लस पाई बाई फोर ये हमने किया है, ठीक।
ठीक है ना, इस बात को समझिएगा आप लोग, ठीक है। बाकी यहाँ पे एक्स बाई टू है क्योंकि, ठीक है, तो एक्स का कोफिशिएंट क्या है, वन बाई टू, तो हमने क्या किया, वन बाई टू से डिवाइड कर दिया। वन बाई टू से जब डिवाइड करेंगे तो मतलब ये इस पूरी चीज़ को हमने वन बाई टू से डिवाइड कर दिया। वन बाई टू से जब डिवाइड करेंगे तो ये टू ऊपर आ जाएगा, तो देखिए टू मल्टीप्लाई हो गया पूरी चीज़ से। जब टू पूरी चीज़ से मल्टीप्लाई हो गया तो टू का मतलब root two into root two, ठीक है ना, मतलब इस टू का मतलब क्या होता है। अब देखिए यहाँ भी देखने का नज़रिया, आप देखते क्या हैं ये मैटर करता है। Root two into root two, two का मतलब root two into root two, ठीक है। तो ये रूट टू, ये रूट टू एक कैंसिल हो गया, बाकी बचा क्या root two log tan x by sorry x by four plus pi by eight. Thank you for watching this video and make sure you like the video and subscribe to our channel. Thank you, have a nice day.